नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi Kumar.
और मैं Abhishek Siddhu.
स्वागत करते हैं आपका देसी डेवलपर्स की बकैती Dakaiti Podcast के एक और नए एपिसोड में। एपिसोड शुरू करने से पहले आप जहां कहीं भी हमारे एपिसोड को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, प्लीज हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Podcast को जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि आप ही नहीं बाकी डेवलपर्स भी इसका मजा ले सकें। तो आज हम बात करने वाले हैं, चूंकि नया साल शुरू हो चुका है, पिछले हफ्ते हमने बात किए थे कि हमारे नए साल के गोल्स क्या हैं। आज हम एक तरह से अपना अपना दुखड़ा रोने वाले हैं, मतलब दुखड़ा नहीं कहूंगा, गुस्सा कह सकते हैं, रैंट कह सकते हैं। अगर हम social media की भाषा में बोले तो हम रैंट कह सकते हैं कि आज हम लोग रैंट करने वाले हैं अबाउट टॉप टेक्नोलॉजीज, ठीक है ना, कि टॉप टेक्नोलॉजीज कौन कौन सी हैं उसके बारे में हम बात करने वाले हैं।
हम्म।
तो Abhishek, तुम्हें क्या लगता है कि ये जो बाढ़ आ जाती है आ, हर साल जनवरी के महीने में टॉप टेक्नोलॉजीज के ऊपर, कि टॉप टेक्नोलॉजीज कौन कौन सी हैं, top programming language, top IT skills, top ये टॉप वो, इसके बारे में तुम्हारा क्या, तुम्हारी क्या राय है?
Um, ये एक्चुअली टू फेस स्वॉर्ड है। एक इसका साइड ये है कि मार्केटिंग गिमिक है, क्योंकि नया साल होता है, लोगों को रेजोल्यूशन बनाने की आदत होती है, और ये जो है मार्केटर्स को भी पता है कि इस टाइम पे ना लोग पैसा खर्च कर देंगे, नया साल है, कुछ सोचेंगे कि, और इस टाइम पे ये चीज ना आप जिम्स में भी देखोगे, न्यू ईयर पे उनके सबसे ज्यादा पैकेज चल रहे होते हैं।
हाँ। ऑब्वियसली, अरे ये एक फिटनेस इन्फ्लुएंसर है अपनी आ, आ, सपना व्यास पटेल, उसने ना पिछले साल, I think पिछले साल या पिछले से पिछले साल नौ न्यू ईयर पे डाला था, thank you for thank you all for taking buying one year subscription करके ऑल जिम ओनर्स, इस तरीके से।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। <laughs>
और ये चीज मैंने देखी है, obviously I have seen this. जैसे कई बार क्या होता है, एक तो ट्यूसडे गिल्ट वाला, तुम एक चीज अगर नोटिस करोगे, if you go to regular, if you regularly go to gym like me, मतलब obviously I am showing off, I go to gym regularly, <laughs> तो if you regularly go to gym like me, you will see कि ट्यूसडे के दिन थोड़ी ज्यादा भीड़ होती है या गर्मियों की छुट्टियों में ज्यादा भीड़ होती है।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों?
हम्म।
गर्मियों की छुट्टियों में हर किसी को लगता है यार पसीना निकाल के गर्मी की छुट्टी में ही हम लोग आर्नोल्ड बन के निकलेंगे जिम में से, ठीक है।
हाँ।
और दूसरा ऑब्वियसली न्यू ईयर के टाइम में सब, सब्सक्रिप्शन बहुत बिकती है, ईयरली सब्सक्रिप्शन। आजकल तो हर जगह मतलब काइंड ऑफ ईयरली सब्सक्रिप्शन का फंडा चल गया है, तो ये तो जिम्स में है।
हम्म।
लेकिन हम जिम्स की बात छोड़ते हैं यार, लेट्स टॉक अबाउट टेक्नोलॉजी कि टेक्नोलॉजी का तुम्हें वही, अच्छा you are giving me the reason कि हाँ भाई कि मार्केटिंग गिमिक है, दोनों जगह वही चीज होती है।
हाँ। हाँ, कि नया साल है, नया कि इस साल हम अच्छे से पढ़ाई करेंगे, इस साल हम ये भी सीखेंगे, ये भी सीखेंगे।
हम्म।
वो इस टाइम पे वो थोड़ा सस्ता भी कर देंगे क्योंकि उन्हें भी पता है जोश है, एक दो महीने देखना है फिर नहीं देखना है उन्हें।
हाँ, ये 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 प्रॉब्लम तो है। लेकिन यार एक चीज ये बताऊं कि ऑब्वियस सी बात है, जनता जो मांगती है लोग उसी तरह का वीडियो बनाते हैं।
हम्म।
बट मेरे ख्याल से एज ए फ्रेशर अगर मुझे इस तरह का वीडियो बनाना हो टॉप फाइव या टेन टेक्नोलॉजी का, मेरे ख्याल से मैं एक बार साल में एक बार बनाने की बजाय पाँच साल में एक बार वो चीज बनाऊँगा, ठीक है, कि पाँच साल में एक बार based on all the data.
हम्म। अग्रीड। Hmm.
Plus उसको बनाने का मतलब मेरा व्यू पॉइंट ये होगा कि मैं ये कहूँगा कि भैया हर लेवल के लिए बनाऊँगा। मैं ये बोलूँगा टॉप फाइव टेक्नोलॉजीज और top five languages for freshers, ठीक है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद अगर मैं एक्सपीरियंस्ड पर्सन की बात करूँगा, I won't create top five languages for experienced professional, as simple as that.
hmm.
मैं नहीं बोलने वाला।
हम्म।
सिंपल सी बात है कि कंटेक्स्ट अलग है। एक एक्सपीरियंस्ड पर्सन अगर आपने पाँच साल डॉट नेट टेक्नोलॉजी को दिए, जावा टेक्नोलॉजी को दिए और पाइथन टेक्नोलॉजी को दिया, जिसको भी दिया, जिस भी लैंग्वेज को दिया आपने, जावास्क्रिप्ट में काम कर रहे हो पाँच साल से अगर आप कर रहे हो, और उसके बाद फिर आप कहोगे कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के मशीन लर्निंग टॉप पे चल रही है, पाइथन टॉप पे चल रहा है, अगर जावा का डेवलपर है, डॉट नेट का डेवलपर है, पाँच साल का एक्सपीरियंस है, पाँच साल से काम कर रहा है, अच्छी सैलरी ले रहा है, वो ये सोचता है कि वो तुरंत पाइथन सीख करके साल भर में पाइथन तो नहीं सीख सकता पहली बार, और उस लेवल पे पाँच साल के एक्सपीरियंस पे भैया तुम्हें जो पैकेज मिल रहा है वो पैकेज तुम ये एक्सपेक्ट करोगे कि मशीन लर्निंग करके तुम्हें उसका तीन गुना मिलेगा, तो तुमसे बड़ा कोई नहीं है।
हम्म। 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 हाँ, कंप्लीटली अग्रीड। आई मीन, uh, मेरे को भी, uh, ये बोल सकते हो कि एक दो साल पहले I was also in a dilemma, क्योंकि, uh, इंडस्ट्री मूव हो रही थी, तो मेरे को भी बोला गया था कि यार, uh, मीन स्टैक पे मूव हो जाओ। uh, मैंने ट्राई भी किया था, मतलब कि चलो ठीक है देखते हैं। मैंने छः महीने देखा, लेकिन अब मैं कि यार कि जब मैं सात साल डॉट नेट में दे चुका हूँ, मतलब घिस के, मतलब एकदम अच्छे से कि मतलब पॉलिश करी है मैंने यार, अब मैं फ्रॉम द स्क्रैच में नई चीज नहीं स्टार्ट कर सकता। और ऐसा भी नहीं है कि डॉट नेट कहीं जा रही है कि भाई मेरी नीड पड़ गई है, तो कोई बंदा
हम्म। यार देखो, वो मैंने, मैंने ये चीज, मैंने ये चीज अपने एक वीडियो में भी डाली थी जो फाइव मंत्रास मैंने बनाए हैं, फाइव मंत्रास फॉर 2021। ऑब्वियसली, uh, मैं अगले साल जो बनाऊँगा प्रॉब्लम मैं वो वीडियो बनाऊँगा कि my five, my five goals of 2022 अगर मैं बनाता हूँ तो, क्योंकि मैं ऑब्वियसली मैं दूसरों का नहीं, मैं अपने मंत्रा जो बना दिया, मंत्रा मेरे चेंज नहीं होने वाले, मंत्रा वही रहेंगे भैया, ठीक है, तो वो दैट्स फाइन।
हम्म, हम्म। हाँ।
लेकिन 2022 में प्रॉब्लम है फाइव गोल्स जो Dakaiti में भी हम लोग करेंगे और वहाँ पर भी बात करूँगा कि मेरे 2022 के क्या गोल्स हैं।
हम्म।
लेकिन मेरा कंसेप्ट ये है या मेरा कहना ये है कि आप जो चीज कर रहे हो, मैंने उसमें भी ये बोला है कि आप कंप्लीटली डिफरेंट चीज तब करो यदि आपको श्योर शॉट दिख रहा हो, वो भी श्योर शॉट कहीं कोई स्टैम्प पेपर पर लिख के दिया, आपका बॉस बोले बेटा ये कर ले तू, मेरे हिसाब से तुझे ये करना चाहिए।
हम्म।
आप अपने केआरए में ही डलवा लो ना यार, अपने केआरए में, कंपनी के केआरए में डलवा लो।
हम्म।
कंपनी के आपके केआरए में अगर लिखा होगा कि भैया ये आपको ये लैंग्वेज इस, इस ईयर में आपको ये लैंग्वेज सीखनी है, आप, आपकी हाइक इस चीज पे डिपेंडेंट है, तो अगर आप वो चीज करते हो दैट इज फाइन, उस केस में मूव करो।
हम्म।
लेकिन अगर आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हो एंड देन यू एक्सपेक्ट कि बिना किसी मोटिवेशन के, बिना किसी, आ, हाँ, बिना किसी मोटिवेशन के अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आप अचानक से डॉट नेट से पाइथन में मूव कर जाओगे या जावा से पाइथन में मूव कर जाओगे और आपको जो करंट सैलरी उसे तीन गुना सैलरी मिलेगी तो ऑब्वियसली फिर वही स्टेटमेंट लागू होगा।
हम्म। हम्म। नहीं मिलेगी। हम्म।
अच्छा अब तुम अपने हिसाब से बताओ भाई करंट सिचुएशन में तुम्हारे ख्याल से what are your top tech top technologies
okay तो एक तो मतलब हमारे ओपिनियन से पहले एक तो स्टैक ओवरफ्लो का आता है सर्वे हर साल।
हाँ।
तो अगर आपको मार्केट ट्रेंड्स देखने हैं तो that is a good place to see क्योंकि वो सिर्फ स्टैक ओवरफ्लो के प्रोफेशनल्स ही भर रहे हैं।
हम्म।
इट्स नॉट समवन जो कि तुम्हारा मन करा और तुमने अपनी तरफ से कर, लिख दिया। It's someone that is based it's something that is based on actual data.
hmm. Stack Overflow में जिसका अकाउंट है वो कर रहा है।
हाँ विच इज हाँ जो कि फ्रेशर्स नहीं है एटलीस्ट कुछ एक्सपीरियंस है वही लोग कर रहे हैं तो हाँ थोड़ा सा बाइज्ड है थोड़ा सा यूएस साइड में भी बाइज्ड है बट एटलीस्ट लेकिन यहाँ एक बात ये भी है कि जो टेक यूएस लेके चलता है it is the front runner तो बाकी एरियाज में इफ नॉट मैं ऐसा भी नहीं बोलूंगा कि सब उसको कॉपी करते हैं बट हाँ इन्फ्लुएंस तो जरूर होते हैं।
हाँ। ऑब्वियसली जैसे वो मोबाइल इंडस्ट्री में जैसे एप्पल से सब इन्फ्लुएंस होते हैं the same goes here also कि जो भी अपना यूएस करता है सारी दुनिया वही करने में लग जाती है।
हम्म।
That's that's true
तो Top Tech में अपने हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो आप dot net Java Python these are stable things कहीं नहीं जा रही जावास्क्रिप्ट कहीं नहीं जा रहा वेब असेंबली अब आया है आज तक जो है ब्राउजर में जावास्क्रिप्ट के अलावा और कुछ चल नहीं सकता था कहीं नहीं जा रहा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ H T M L C S S JavaScript तीन ही तो चीजें थी। डब्ल्यू थ्री स्टैंडर्ड्स के हिसाब से तीन ही चीजें थी।
हाँ।
और 2019 में जाकर के वेब असेंबली आया है।
हम्म।
2019 में वेब असेंबली भी as a fourth language add हो गया है कि by default now every browser will support web assembly.
हम्म। हम्म।
वो 2019 में आया, उससे पहले तो वो भी नहीं था, मतलब it was kind of experimental feature, not everybody was part of it. लेकिन अब ये कह दिया गया है कि 2019 से कि हाँ भाई हर कोई करेगा ही करेगा, every new browser will support it और every old browser has to move to that web assembly thing.
हम्म। hmm,
तो वो चीज तो है, एग्रीड।
हाँ। मैं मतलब ये बोलूंगा कि unless you are working on something which is actually very old like COBOL Fortran I am saying those क्योंकि I have seen last year तक uh, कुछ vacancies for COBOL and Fortran यानी कि अभी भी वहां पे काम चल रहा है।
हम्म। यार जो लोग उसमें काम कर रहे हैं ना, मुझे नहीं लगता, देख एक बात बताऊं, प्राइमरली मेरे को ये लगता है कि ये जो देखते हैं ना जो videos, दो तरह के लोग देखते हैं, या तो खाली वाले जो जो बेरोजगार होते हैं जिनके पास जॉब नहीं है, या तो वो लोग देखते हैं, या जो फ्रस्ट्रेटेड होते हैं अपने काम से वो देखते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो खाली वालों के लिए तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि भैया ऑब्वियस सी बात है कि आप अगर आप खाली हो तो आप पहले ये चीज देखो कि आपको जॉब किसमें मिल रही है, और जो चीज आप इजीली कर सकते हो, लोग बोलते हैं कि हाँ भाई पाइथन बहुत इजी है सीखने के लिए, तो आप इजीली कर सकते हो, ठीक कर लो भाई पाइथन कर लो, अगर तुम्हें लगता है तुम्हारा बैकग्राउंड है वैसा, तुमने एमएससी वगैरह या बीसीए वगैरह किया हुआ है, इंजीनियरिंग की हुई है, तो तुम्हारा बैकग्राउंड है वैसा, या तुम अभी कर सकते हो, तुम्हारे पास टाइम है छह महीने का, या तुम्हें कहीं फ्रेशर की जॉब मिल जाएगी सिर्फ पाइथन के सर्टिफिकेशन से, अब जो कि आई हाईली डाउट, तो लेकिन फिर भी अगर मिल जाती है तो कर लो, no problem, no doubt in that.
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर नहीं मिलती है तो आई थिंक कि आपको वो चीज करनी चाहिए जिससे कि आपको तुरंत जॉब मिले, क्योंकि आप खाली हो, आपको जॉब लेना है पहले, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अनलेस एंड अनटिल, मतलब अगर आप उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो, जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो आप पहले अपने, मतलब मेन चीज ये कि आप अपने गोल्स डिसाइड करो।
हम्म।
अच्छा, अब मैं अपने Top Tech की बात करता हूँ। मेरे हिसाब से Top Tech मुझे क्या लगता है, मेरा मेरा Top Tech कंप्लीटली बायस्ड, मेरा Top Tech मेरे हिसाब से dot net is top tech, C sharp, Blazor, ADO dot net, मैं इन्हीं को Top Tech मानता हूँ।
हम्म। hmm.
इसके अलावा और मैं कहीं नहीं जाता अनलेस एंड अनटिल कि मुझे कोई पैसे नहीं दे रहा है।
हम्म।
मुझे जब कोई पैसे देगा कि भैया ये सीख, ये एनालाइज कर, तब देख। मुझे मशीन लर्निंग करनी होगी, मैं एम एल डॉट नेट में करूंगा। अनलेस एंड अनटिल मुझे कोई हायर करके पैसे नहीं दे रहा है, मुझे मशीन लर्निंग करनी होगी, मैं एम एल डॉट नेट में करूंगा। और जरूरी थोड़ा ना यार कि मशीन लर्निंग की मुझे प्रोग्रामिंग ही करनी है, मेरे को तो सोल्यूशन प्रोवाइड करना है ना।
हम्म। हाँ।
मेरे को ये बोलना है कि हाँ भाई मशीन लर्निंग आप यहाँ पर यूज करो, ये एल्गोरिदम यूज करना, ये एल्गोरिदम। कई तो मशीन लर्निंग भी सैस में चल रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट कॉग्निटिव सर्विसेज क्या है, आईबीएम वॉटसन क्या है, machine learning in SaaS.
हाँ, हाँ।
I will use those यार, मुझे हेडेक ही नहीं लेनी, मैं क्यों अपना बनाने बैठूं यार, मेरे पास इतना फुर्सत नहीं है कि मैं बैठ करके I go for reinventing the whole wheel.
hmm. हम्म। And most of the cases में ना you don't need to reinvent the wheel. आप उतना बड़ा डेटा सेट कहाँ से लाओगे?
Learning के लर्निंग के केस में आप कर सकते हो यार। लर्निंग के केस में instead of reinventing the wheel you should break down the wheel. आप ए-, एक प्रोजेक्ट लो, ओपन सोर्स एप्लीकेशन लो, उसको ब्रेक डाउन करो, देखो कि क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रोबेबली मैं जब लाइव स्ट्रीमिंग शुरू करूंगा, अ, एक बार मेरा कंसिस्टेंट लाइव स्ट्रीम हो गया तो होपफुली मैं उसमें एक दिन मैं लाइव स्ट्रीम इस चीज का भी रखूंगा कि I will break down open source application, explain the open source application code, कि इस एप्लीकेशन का कोड किस तरीके से चल रहा है।
हम्म।
I will Explain that.
hmm.
I am thinking of creating videos on that. So वो एक तरह से रहेगा। So how to choose top technologies? What are your opinions? How a person should choose a top technology?
Uh, how to choose, I will, I completely agree जो आपने बोला कि तुम्हारा बैकग्राउंड क्या है, तुम्हें क्या इजीली, क्योंकि एक चीज और मैंने देखी है, सेम चीज हो सकता है कोई जल्दी सीख ले, कोई लेट सीखे। हो सकता है कोई बंदा डिजाइन, जिस किसी बंदे का डिजाइन, uh, मतलब, uh, माइंडसेट ज्यादा है, कोई वो यूआई डेवलपर अच्छा बन सकता है।
Agree. Hmm. Hmm.
जरूरी नहीं कि वो बंदा हर एक को फुल स्टैक ही बनना है। ये भी एक <laughs> मतलब बहुत ज्यादा हो रखा है कि फुल स्टैक बनना है, फुल स्टैक बनना है। आ,
पैसे है ना, बेसिकली फंडा ये यार, पैसे दिख रहे हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है, पैसे दिख रहे हैं।
हाँ।
मैं एक हिपोक्रेट की तरह साउंड नहीं करना चाहता कि पैसे मत देखो, ठीक है, पैसे देखो, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन यार पैसे से पहले ऑब्वियस सी बात है कि वो आपकी एक्सेलेंस भी मैटर करती है।
हम्म। हम्म। अग्री।
अगर आप, अ, एक बेवकूफ फुल स्टैक से एक, अ, समझदार या फास्ट फ्रंट एंड या बैक एंड डेवलपर ज्यादा पैसे कमाएगा।
कंप्लीटली अग्रीड। ये मैं पता नहीं कितने सालों से कोई भी मेरे को पूछता आ रहा है तो मैं हमेशा यही बोलता हूँ, स्पेशलाइजेशन के पैसे मिलते हैं मार्केट में, भीड़ बहुत है इंडिया में, दस दस हजार पंद्रह पंद्रह हजार वाले फ्रेशर्स बहुत है मार्केट में, कोई भी निकाल लेगा।
अग्रीड। हम्म।
अगर तुम्हें एक्चुअली में you want to earn good money, you have to specialize.
hmm. Agreed.
तुम कोई भी एक टेक्नोलॉजी पकड़ लो जिसमें तुम्हें लगता है कि हाँ तुम अच्छे से कर सकते हो, stick to it, give it वन और टू ईयर उसको पॉलिश कर लो, पैसा अपने आप आता है।
हम्म। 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 या फिर या फिर अगर आपके पास टाइम है तो डू एक्सपेरिमेंट्स ना। लोग ये भी कहते हैं एक्सपेरिमेंट करो।
हाँ।
आप अगर आपके पास टाइम है देयर आर जैसे मैं शुरू करने वाला हूँ लाइव स्ट्रीमिंग जब शुरू करूँगा I will be following hundred days of code challenge ठीक है?
हम्म।
इस बार hundred days of code challenge मैं फॉलो कर रहा हूँ for for the sake of consistency to build a habit मेरा अक्सर होता क्या है कि आ, किसी दिन तो मैं आठ आठ दस दस घंटे कोड कर लेता हूँ किसी दिन मैं कोड बिल्कुल नहीं कर पाता हूँ किसी दिन मैं दो घंटे करता हूँ किसी दिन चार घंटे करता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो I I am not able to build a habit of development या हैबिट ऑफ़ कोडिंग ठीक है?
हम्म।
Which is kind of my passion I like coding I love coding I would say तो I want to build a habit around coding और probably habit around creating content that's why I am doing कि ये टेकी ट्यूसडेज मैंने शुरू किया, Dakaiti हम लोग ये Podcast कर रहे हैं।
हम्म
प्रॉब्ली इसी तरीके से और Podcast बनाने के लिए लाइव स्ट्रीमिंग से ही कई वीडियो कंटेंट निकल जाएगा। तो उस तरीके से आइडियाज़ आएँगे। तो to create that habit I am I am starting weekly things उसी तरीके से one hour daily at least code करने को मैं बैठूँगा। कुछ भी कोड करना होगा वन आवर डेली तो hundred days of code first hundred days of code is for coding और making a habit of coding probably जो next hundred days of code मैं स्टार्ट करूँगा मई जून में that would be about learning something new I would I I might follow a plan and I I might learn it something new तो उसके अराउंड होगा।
हम्म hmm हम्म।
वही चीज़ है कि मेन की choose a habit and follow those thing आप हंड्रेड डेज़ की जगह आप फिफ्टी डेज़ करो यार, एक चीज़ पे फिफ्टी डेज़ तक कोड करके देखो ट्राई आउट करके देखो प्लान के हिसाब से करके देखो, अगर आप कुछ कर पाते हो, कुछ सीख लेते हो, मेरे ख्याल से तो फिफ्टी डेज़ वैसे कम ही रहेगा हंड्रेड डेज़ इज़ एनफ डेढ़ महीने, तीन पौने चार महीने के करीब हो जाते साढ़े तीन चार महीने के करीब हो जाते साढ़े तीन महीने I guess hundred is around हाँ थ्री एंड हाफ़ मंथ तो उतने में आई थिंक उतने में आपको अच्छा आइडिया लग जाएगा, एक लैंग्वेज ना सही कि आप उस चीज़ से कितना एग्री करते हो, कितना आपको लगे, पसंद आएगा कि नहीं आएगा, खींचो मत, ठीक है?
हम्म। हम्म हम्म, हाँ। हाँ।
हैबिट बना करके अगर आप करते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो राइट तो obviously so choose your top tech based on your background number one पहला एक अपना बैकग्राउंड देखो, अपनी चॉइस देखो और ऑब्वियसली पैसा भी देखो कि हाँ भाई किसमें पैसा मिल रहा है।
हम्म करिए hmm हम्म।
अगर आपके पास टाइम है और टाइम सबसे बड़ी चीज़ टाइम भी देखो कि तुम्हारे पास टाइम कितना है।
हम्म।
So number one background number two time number three money involve and number four your choice ये इन चारों चीज़ों का कॉम्बिनेशन के बेसिस पर अपनी टेक्नोलॉजी चूज़ करो।
हम्म। hmm
So I think that was all for today's top technologies dilemma हम लोगों ने बात की कि टेक्नोलॉजीज़ में क्या क्या Top Technologies के जो हल्ला काट रखा है सबने top five languages top five IT skills फलाना ढिमकाना।
hmm.
एक बार अगर आप एक आईटी स्किल में हैं तो प्रॉब्ली स्पेशलाइजेशन के पैसे मिलते हैं, जैसा कि अभिषेक ने कहा जनरलाइजेशन के पैसे नहीं मिलते हैं।
हम्म।
uh, वो जनरलाइजेशन बहुत कम हद तक अनलेस एंड अनटिल कि आप सीईओ ना हो तब आप <laughs> आपको शायद जनरलाइजेशन के पैसे मिलेंगे। जब आपकी अपनी कंपनी हो तो आप जनरलाइज कुछ भी बोल दो आपके सुनने वाले लोग होंगे क्योंकि आप पैसे दे रहे हैं उनको।
हाँ।
<laughs> वो वहाँ पर उस तरह का होगा, लेकिन अदरवाइज जनरलाइजेशन के पैसे नहीं मिलते, स्पेशलाइजेशन के पैसे मिलते हैं। आप स्पेशलाइजेशन हासिल कीजिए किसी भी चीज में। कोई भी Top Tech वीडियो देखना है, कोई भी Top Tech आर्टिकल पढ़ना है, उसको पढ़ने से पहले take it with a grain of salt कि उसका बैकग्राउंड क्या है, कॉन्टेक्स्ट क्या है, किस कॉन्टेक्स्ट में है, किसके लिए है। अब अगर आप पांच साल एक्सपीरियंस प्रोफेशनल हैं या दस साल एक्सपीरियंस प्रोफेशनल है एक पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी में, एक पर्टिकुलर डोमेन में, तो आपके लिए वो Top Tech वीडियो देखना मेरे ख्याल से इट्स ए टाइम वेस्ट, या फिर आप नॉलेज जस्ट एक नॉलेज के लिए किसी और को सलाह देने के लिए देख सकते हो, but it is of apart from that it is of no particular use for you.
हम्म।
तो आप वो अपना टाइम किस लिए लगा रहे हो उसके बारे में सोच करके प्लान करो। आई थिंक आज के लिए इतना ही, और आप एक बार फिर से आपसे गुजारिश या रिक्वेस्ट है कि जहां पर भी हैं आप हमारे सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और हम इसी तरह के मजेदार हल्के फुल्के टॉपिक्स आईटी वर्ल्ड से रिलेटेड बकैती करने के लिए लेकर के आते रहेंगे। तो तब तक के लिए मैं Ravi Kumar आप सबसे अलविदा लेते हैं।
और मैं Abhishek Siddhu,
नमस्कार।
bye bye.